तो prism क्या चीज़ होती है? Prism दो इंटरफेस से बना हुआ एक ऑब्जेक्ट होता है जिसमें दो इंटरफेस रहेंगे। जैसे मान लो कि अगर आप फ्रंट से देख रहे हो तो आपको prism कुछ इस टाइप का दिखाई देगा, लेकिन अगर आप इसका थ्री डी डायग्राम बनाओगे तो ये कुछ इस टाइप का होता है देखने में। इसमें दो इंटरफेस होते हैं और दोनों इंटरफेस के बीच में एक एंगल होगा। जैसे ये पहला इंटरफेस हो गया, ये वाला जो इंटरफेस है ये हो गया फर्स्ट, इधर रेयरर मीडियम होगा, फिर ये ग्लास का बना हुआ prism है और उसके बाद में क्या आ जाएगा, इधर वापस से रेयरर मीडियम आ जाएगा। तो ये दूसरा इंटरफेस हो गया। इसकी इधर तो क्या है, डेंसर मीडियम यानी ग्लास है, और इधर क्या होगा, एयर हो गया यानी रेयरर मीडियम होगा। इन दोनों इंटरफेस के बीच में जो एंगल होता है, देखो ये वाला जो एंगल बनेगा यहाँ पे, इसको हम बोलते हैं एंगल ऑफ द prism. क्या नाम है इसका? Angle of the prism. और ये जो सामने से आपको इसका ट्रायंगल जैसा पोर्शन आपको दिखाई देता है, इसको हम बोलते हैं प्रिंसिपल सेक्शन। क्या बोलते हैं इसको? प्रिंसिपल सेक्शन बोलेंगे। अच्छा, जिसके ऊपर ये prism टिका हुआ है उसको हम बोलते हैं बेस ऑफ द prism. और इसकी जब भी आप कैलकुलेशन करोगे, जब भी हम prism से रिलेटेड कैलकुलेशन करेंगे तो हमेशा हम क्या ड्रॉ करेंगे, इसका प्रिंसिपल सेक्शन ही ड्रॉ करेंगे, क्योंकि जब आप फ्रंट से इसको देखोगे तो आपको ये ट्रायंगल जैसा दिख रहा होगा। और ये वाला जो एंगल है इसको हम क्या बोलते हैं, एंगल ऑफ prism, ये हम मार्क कर देंगे इसके अंदर। तो ये चीज़ें आपको याद रखनी है, ये बेसिक टर्मिनोलॉजी है एक तरह से prism के लिए। तो इसमें पहला जो फॉर्मूला है जिसमें हम ये कैलकुलेट करेंगे कि prism किसी भी लाइट रे को कितने एंगल से डेविएट कर सकता है, कितने एंगल से मोड़ सकता है, तो उसका फॉर्मूला हम लोग ड्राइव करेंगे। तो सबसे पहले मैं क्या करता हूँ, देखो ये सपोज करो एक prism है और इस prism का हमने प्रिंसिपल सेक्शन यहाँ पे ड्रॉ किया है। क्या ड्रॉ किया है? Principal section of the prism. ये है ए बी सी, और ये वाला जो एंगल है इसको हम बोलते हैं एंगल ऑफ द prism. मान लो कि इस prism के ऊपर एक लाइट रे इंसिडेंट हो रही है, सपोज करो ये लाइट रे इसके ऊपर इंसिडेंट हुई। अब ये वाली जो लाइट रे है ये सीधी जाने की बजाय यहाँ पे बैंड होगी। इसका रीज़न क्या है? क्योंकि यहाँ पे मीडियम चेंज हो गया, ये क्या है, एयर, और इधर क्या होगा, ग्लास होगा, यानी कि ये डेंसर मीडियम आ गया, ये डेंसर मीडियम है और ये क्या है, रेयरर मीडियम है। तो हमने क्या देखा कि जो लाइट रे है वो रेयरर से डेंसर मीडियम की तरफ जा रही है, किधर बैंड होनी चाहिए? तो जब भी कोई लाइट रे रेयरर से डेंसर मीडियम की तरफ जाती है तो हमेशा टुवर्ड्स द नॉर्मल बैंड होती है, यानी कि ये जो लाइट रे है ये सीधी जाने की बजाय टुवर्ड्स द नॉर्मल मतलब नीचे की तरफ बैंड होगी। सपोज करो ये ऐसे बैंड हुई और यहाँ पे पहुंची, यहाँ पे आपने वापस क्या देखा कि यहाँ पे मीडियम चेंज हो रहा है, तो यहाँ से जब ये बाहर निकलेगी तो ये डेंसर से रेयरर मीडियम की तरफ जा रही होगी। पहले यहाँ पे हम कुछ एंगल वगैरह डिफाइन कर देते हैं। ये जो इंसिडेंट रे है इसका नॉर्मल से बनने वाला एंगल है एंगल ऑफ इंसिडेंस आई वन, और ये है angle of refraction R one. क्या बोलेंगे इसको? Angle of refraction R one. फिर यहाँ पे वापस से आप एक नॉर्मल ड्रॉ कर लो, इस सरफेस के ऊपर वापस हम क्या करेंगे, एक नॉर्मल ड्रॉ करेंगे, और ये जो नॉर्मल है इससे हम देखेंगे कि ये जो लाइट रे है क्योंकि ये डेंसर से रेयरर मीडियम की तरफ जा रही है तो ये किधर बैंड होगी, अवे फ्रॉम द नॉर्मल. तो ये अवे फ्रॉम द नॉर्मल मतलब सीधी जाने की बजाय किधर मुड़ेगी, अवे फ्रॉम द नॉर्मल मतलब नीचे की तरफ मुड़ेगी और ऐसे चली जाएगी।
इसको हम बोलते हैं इमरजेंट रे, जो prism से बाहर निकल रही है। अच्छा, यहाँ पे जो एंगल बनेगा ये वैसे तो एंगल ऑफ इंसिडेंस है, लेकिन इसको हम आर टू के सिंबल से रिप्रेजेंट करेंगे। आर सिंबल इसके लिए यूज किया जाता है। एक्चुअली क्या होता है कि जो prism होता है उसके लिए डेंसर मीडियम में बनने वाले एंगल्स को आर वन और आर टू लिखा जाता है, इसलिए हम इसको आर टू मानेंगे। है तो एंगल ऑफ इंसिडेंस, लेकिन इसको आर टू सिंबल से रिप्रेजेंट करना है। और यहाँ पे जब ये लाइट रे मीडियम से बाहर निकल रही है तो नॉर्मल से इसका जो एंगल बनेगा इसको हम बोलेंगे आई टू, जो कि एक्चुअल में क्या होगा, एंगल ऑफ इमरजेंस होगा। इसका नाम क्या रखा हमने, एंगल ऑफ इमरजेंस। देखो वापस से रिपीट कर रहा हूँ, ये है इंसिडेंट रे, ठीक है। नॉर्मल से इंसिडेंट रे ने जो भी एंगल बनाया है उसको हमने क्या नाम दे दिया, I one. फिर ये light ray towards the normal bend हुई और फिर आगे जा रही है, यहाँ पे ये जो एंगल बनेगा इसको हम बोलेंगे एंगल ऑफ रिफ्लेक्शन आर वन। फिर यहाँ पे जब ये लाइट रे इंसिडेंट होगी तो क्योंकि ये डेंसर से रेयरर मीडियम की तरफ जा रही है इसलिए away from the normal bend होगी, मतलब नीचे की तरफ बैंड होगी और आगे चली जाएगी, तो इसको हम बोलते हैं इमरजेंट रे। डेंसर मीडियम में ये जो एंगल बनेगा, वैसे तो ये एंगल ऑफ इंसिडेंस है यहाँ पे, लेकिन इसको हम बोलेंगे आर टू, और मतलब इसके लिए आर का सिंबल यूज किया जाता है आई के बजाय, तो ये आर टू होगा। और यहाँ पे ये जो एंगल ऑफ इमरजेंस है इसको हमने किस सिंबल से रिप्रेजेंट किया है, आई टू के सिंबल से रिप्रेजेंट किया है। तो ये डायग्राम बन गया। अब इसमें ऑब्जर्व करके बताओ कि जो लाइट रे है पहले कौन सी डायरेक्शन में जा रही थी, पहले से सीधी जा रही थी, लेकिन फाइनली तो ये ऐसे जा रही है, तो कितने एंगल से मुड़ गई है। तो ये वाली जो फाइनल जो इमरजेंट रे है इसको बैक ट्रेस करो। बैक ट्रेस करने पे ये पहले वाली जो लाइट रे की डायरेक्शन है उसको किसी पॉइंट के ऊपर इंटरसेक्ट करेगी, और जो, अ, इंसिडेंट रे की डायरेक्शन है और जो इमरजेंट रे की डायरेक्शन है उनके बीच में आपको एक एंगल दिखाई देगा। इस एंगल को हम बोलते हैं एंगल ऑफ डेविएशन। ये एंगल आपको फाइंड करना है। भाई इंसिडेंट रे की डायरेक्शन ये है, मतलब ऐसे जा रही थी ये, और उसके बाद में क्या हुआ कि ये बैंड हुई यहाँ पे और फाइनली ये ऐसे जा रही है। तो इंसिडेंट रे की डायरेक्शन और इमरजेंट रे की डायरेक्शन के बीच में जो एंगल होता है उसको हम क्या बोलते हैं, एंगल ऑफ डेविएशन। क्या नाम है इसका, एंगल ऑफ डेविएशन। ये नाम याद रखना है, एंगल ऑफ डेविएशन। ये हम कैलकुलेट करके भी देखेंगे कि एंगल ऑफ डेविएशन कितना होगा यहाँ पे। अच्छा, एंगल ऑफ डेविएशन कैलकुलेट करना है तो थोड़ी सी ज्योमेट्री यूज करनी पड़ेगी, बिल्कुल आसानी से आप इसको सॉल्व कर सकते हो। एक चीज बताओ कि यहाँ पे ये जो छोटा सा एक ट्रायंगल आपको दिखाई दे रहा है, ये जो छोटा सा एक ट्रायंगल आपको दिखाई दे रहा है, अगर मैं इस ट्रायंगल के अंदर ये जो इंटरनल एंगल्स हैं अगर मैं ये कैलकुलेट कर लेता हूँ तो इनका जो सम होगा वो थर्ड एंगल के एक्सटर्नल एंगल यानी डेल्टा के बराबर होगा। किसी भी ट्रायंगल के लिए प्रॉपर्टी क्या होती है कि दो इंटरनल एंगल्स का जो सम होता है वो थर्ड एंगल के एक्सटर्नल एंगल के बराबर होता है। तो यहाँ पे हमने क्या देखा कि ये जो डेल्टा एंगल है, ये जो छोटा सा एक ट्रायंगल बनेगा इसका एक्सटर्नल एंगल है, अगर मैं इन दोनों इंटरनल एंगल्स को ऐड कर लूँ, मतलब कैलकुलेट करके ऐड कर लूँ, तो इनका जो सम आएगा वो किसके बराबर आना चाहिए, ये थर्ड एंगल के एक्सटर्नल एंगल यानी डेल्टा के बराबर आना चाहिए। अब ये कैसे कैलकुलेट करोगे, ये वाला एंगल कैसे कैलकुलेट करेंगे, तो देखो यहाँ पे ये एंगल कितना है, I one है, ये वाला एंगल कितना, I one. इसके वर्टिकली अपोजिट ये पूरा का पूरा एंगल कितना होगा, ये I one के बराबर ही होगा। देखो ये I one है तो इसके वर्टिकली अपोजिट ये पूरा एंगल क्या होना चाहिए, ये I one के बराबर होना चाहिए। I one में से आर वन माइनस कर दो तो ये वाला एंगल बच जाएगा, तो ये एंगल कितना आ गया यहाँ पे, I one minus R one. और इसी तरीके से देखो ये पूरा एंगल आई टू है, आई टू के सामने ये पूरा का पूरा एंगल क्या होना चाहिए, इसी के बराबर यानी आई टू के बराबर होना चाहिए। उसमें से are to minus करोगे तो ये वाला एंगल आ जाएगा, कितना होगा ये एंगल, ये होगा I two minus R two. ये दोनों बातें समझ में आई क्या? ये वाला एंगल बनेगा I one minus R one और ये बनेगा I two minus R two. तो अगर मुझे डेल्टा कैलकुलेट करना है यानी एंगल ऑफ डेविएशन कैलकुलेट करना है तो मैं क्या करूंगा, इन दोनों एंगल्स को ऐड कर लूंगा। ये वाला एंगल है I one minus R one और दूसरे वाला ये वाला एंगल है I two minus R two. इतनी बात समझ में आई क्या, क्लियर है क्या? अच्छा, यहाँ पे इसको आप सिंप्लीफाई करके ऐसे लिख सकते हो, I one plus I two, इन दोनों को एक साथ ऐड कर लिया, माइनस आर वन, और इसमें भी माइनस है तो इसलिए माइनस कॉमन ही ले लो, R one plus R two आप इसको लिख सकते हो। तो ये अपने पास एक इक्वेशन आ गई। अब ये जो आर वन are to होते हैं, ये जो आर वन are to जो डेंसर मीडियम में बनने वाले एंगल्स हैं, इनका एंगल ऑफ prism के साथ में एक रिलेशन होता है। अब क्या रिलेशन है वो फाइंड करते हैं। सबसे पहले ये देख के बताओ, अगर मैं इस नीचे वाले ट्रायंगल को देखूं, ये पॉइंट ओ मान लेते हैं, तो ये जो ट्रायंगल है यहाँ पे कौन सा ट्रायंगल है, इसका कुछ नाम रख दो, जैसे, अ, हम इसको बोल देते हैं पी पॉइंट, ये हो गया क्यू पॉइंट। तो ये जो पी क्यू ओ ट्रायंगल है, इस ट्रायंगल के अंदर बताओ कि इन तीनों एंगल्स का सम कितना होगा, 180 डिग्री के बराबर होगा। इस वाले एंगल को ओ मान लेते हैं, ये वाला एंगल कितना है ओ, तो R one plus R two plus O ये मिला के कितना आना चाहिए, R one plus R two plus angle O, ये मिला के आना चाहिए 180 डिग्री। सही बात है क्या भाई? इन तीनों एंगल्स का सम किसके बराबर होगा, 180 डिग्री के बराबर होगा। अच्छा, यहाँ पे आपको देखो ए पी ओ क्यू ये क्वाड्रिलेटरल दिखेगा, और इस क्वाड्रिलेटरल के अंदर क्या होता है कि चारों एंगल्स का सम कितना होता है, 360 डिग्री होता है। पी पॉइंट के ऊपर आपने एक नॉर्मल ड्रॉ कर रखा है, मतलब ये एंगल कितना होगा 90 डिग्री। क्यू पॉइंट के ऊपर आपने एक नॉर्मल ड्रॉ कर रखा है, मतलब ये वाला एंगल भी कितना होगा 90 डिग्री। दो एंगल 90 डिग्री है तो 180 तो ये माइनस कर दो, बाकी कितना बचा 180 डिग्री बचा। मतलब ए, ये जो एंगल ए है और जो एंगल ओ है, इन दोनों का सम किसके बराबर आना चाहिए, 180 डिग्री के बराबर आना चाहिए। तो हम लिखेंगे angle A plus angle O equal to 180 degree.
इन दोनों इक्वेशंस में देखो जो राइट हैंड साइड है वो इक्वल है, तो लेफ्ट हैंड साइड भी इक्वल पुट कर दो। हम लिखेंगे R one plus R two plus angle O equal to angle A plus angle O. दोनों साइड में एंगल ओ कैंसिल हो जाएगा, भाई इसको इधर लेके जाओगे तो ये माइनस होगा और ये कैंसिल, तो इसका मतलब R one plus R two equal to आ गया एंगल ए। देखो ये एक इंपॉर्टेंट रिलेशन अपने पास आ गया जो न्यूमेरिकल्स वगैरह में आप यूज कर सकते हो। हमेशा किसी भी prism के ऊपर जब कोई भी लाइट रे इंसिडेंट होगी, ये कोई स्टैंडर्ड केस नहीं लिया हमने, जब भी किसी prism के ऊपर कोई भी लाइट रे इंसिडेंट होती है तो इस डेंसर मीडियम में बनने वाले एंगल्स का जो सम होगा R one plus R two, वो हमेशा इस एंगल ऑफ prism के बराबर आएगा, हमेशा ऐसा होगा। तो न्यूमेरिकल सॉल्व करो, जैसे आपको आर वन आर टू पता है तो ए फाइंड कर सकते हो उसको यूज करके, अगर आपको आर वन पता है ए पता है तो are to find कर सकते हो, मतलब इनके बीच का एक रिलेशन आपको मिल गया। ये हमेशा ट्रू होगा, चाहे किसी भी एंगल पे इस लाइट रे को आप इंसिडेंट कर दो, किसी भी एंगल के ऊपर इस prism के ऊपर अगर लाइट रे इंसिडेंट हो रही है तो इस डेंसर मीडियम में बनने वाले एंगल्स का सम हमेशा क्या आएगा, एंगल ऑफ prism के बराबर आएगा। ये चीज याद रखनी है। अच्छा दूसरी बात, आपको कैलकुलेट करना था डेल्टा, तो अब मैं देखो R one plus R two की जगह ए लिख सकता हूँ, तो ये फॉर्मूला क्या बन जाएगा, delta equals to I one plus I two minus A. ये अपने पास में क्या आ गया, एक फॉर्मूला आ गया। तो ये है एंगल ऑफ डेविएशन का formula. I one I two आप यहाँ से देख के फाइंड कर सकते हो, एंगल ऑफ prism आपको पता होगा तो ये सारी वैल्यूज पुट करके आप सॉल्व कर सकते हो कि कितना एंगल ऑफ डेविएशन रहेगा। मतलब इस वाले केस में जैसे एंगल ऑफ डेविएशन कितना है, I one plus I two minus A, तो ये वाला फॉर्मूला भी एक स्टैंडर्ड फॉर्मूला होता है। अगर आपको एंगल ऑफ डेविएशन कैलकुलेट करवाए तो आप ये फॉर्मूला यूज कर सकते हो। अब यहाँ पे हम एक और फॉर्मूला एक तरह से बना रहे हैं जो कि एक अप्रोक्सीमेशन के साथ में होगा। उसमें हम ये एज्यूम करेंगे कि ये जो एंगल्स बन रहे हैं ये बहुत छोटे हैं, और छोटे एंगल्स के लिए आपको प्रॉपर्टी पता होगी कि साइन थीटा को थीटा लिखा जा सकता है। तो यहाँ पे हम एक छोटा सा एक अप्रोक्सीमेशन यूज कर रहे हैं और इससे जो फॉर्मूला अपने पास आएगा डेल्टा का ही फॉर्मूला आएगा, लेकिन उसको न्यूमेरिकल्स वगैरह में आप तभी यूज करोगे जब आपको बोला जाए कि एंगल्स आर स्मॉल। अगर एंगल स्मॉल नहीं बताएं तो उस फॉर्मूले को यूज नहीं करना है, उसको आप सिर्फ कई चीज़ें हम आगे पढ़ेंगे, जैसे हम पढ़ेंगे Dispersion of Light नाम का एक टॉपिक, जिसमें हम ये पढ़ेंगे कि prism के ऊपर जब लाइट रेज इंसिडेंट होती है तो वो उनको डिस्पर्स कर देता है। अगर व्हाइट लाइट अगर आप किसी भी prism के ऊपर इंसिडेंट करते हो तो उसको सेवन कलर्स में वो, अ, सेपरेट कर देगा। इस फिनोमेना को हम क्या बोलते हैं, Dispersion of Light. तो उसको समझाने के लिए हम फॉर्मूला यूज करेंगे वो। तो फॉर्मूला क्या है थोड़ा बता देता हूँ, देखो उसको भी यूज किया जाता है कई जगह पे कई चीज़ों को एक्सप्लेन करने के लिए। तो ये जो फॉर्मूला है इसी को यूज करेंगे और इसी से हम जो, अ, एक तरह से ग्लास का रिफ्रैक्टिव इंडेक्स है उसको एंगल ऑफ डेविएशन से रिलेट करेंगे। इसके लिए आपको सबसे पहले क्या करना है, ये जो पी पॉइंट आपको दिखा रखा है, देखो ये जो पी पॉइंट है यहाँ पे हम स्नेल्स लॉ अप्लाई करेंगे। स्नेल्स लॉ अप्लाई करने के लिए मीडियम का रिफ्रैक्टिव इंडेक्स डिफाइन कर देते हैं। जैसे ये एयर है, एयर का रिफ्रैक्टिव इंडेक्स है म्यू वन, ये ग्लास आ गया, ग्लास का रिफ्रैक्टिव इंडेक्स है म्यू टू, फिर ये वापस एयर आ गई, इसका रिफ्रैक्टिव इंडेक्स है म्यू वन। समझ में आया क्या? इसकी जगह आप म्यू ए या म्यू जी सिंबल भी यूज कर सकते हो, एक ही बात है वो तो।
चलो ठीक है, अब मैं क्या कर रहा हूँ, यहाँ पे इस पॉइंट पी के ऊपर स्नेल्स लॉ अप्लाई कर रहा हूँ। चलो अप्लाई करो। इस पी पॉइंट के ऊपर स्नेल्स लॉ से आप क्या लिख सकते हो, mu one sine I one. क्या लिख सकते हो, mu one sine I one equal होगा mu two sine R one, mu two sine R one. और अभी हमने बोला था कि जो एंगल्स है उनको हम छोटा मान के चल रहे हैं। अब हम ये अप्रोक्सीमेशन यूज करेंगे कि एंगल्स आर वेरी स्मॉल, और अगर एंगल्स स्मॉल हैं तो साइन आई वन को सिर्फ I one लिख सकते हो, साइन आर वन को सिर्फ आप आर वन लिख सकते हो। मतलब ये बन जाएगा mu one I one equals to mu two R one, ठीक है। और इससे आप अगर मैं I one calculate करूं तो I one को क्या लिखा जा सकता है, mu two upon mu one into R one. और mu two upon mu one आप जानते हो क्या चीज़ होती है, ये ये है डेंसर मीडियम का refractive index with respect to rarer medium, यानी आप इसको शॉर्ट में और भी थोड़ा छोटा करके लिख सकते हो म्यू टू वन, ठीक है। तो I one की जगह आप क्या लिख पाओगे, mu two one R one. मतलब ये हमने स्नेल्स लॉ अप्लाई करके ये जो I one की वैल्यू है इसको फाइंड किया है यहाँ पे। अच्छा, इसी तरीके से आपको आई टू की वैल्यू फाइंड करनी है, फिर हम दोनों वैल्यूज इसमें पुट करेंगे। तो आई टू फाइंड करने के लिए क्या करोगे, वापस यहाँ पे स्नेल्स लॉ अप्लाई करो, क्या लिखना है, mu one sine I two. देखो इस मीडियम में लाइट रे ने कौन सा एंगल बनाया है, आई टू। इस मीडियम में लाइट रे ने कौन सा एंगल बनाया है, are to, और ये मीडियम है म्यू टू। तो आपको जो स्नेल्स लॉ से इक्वेशन लिखनी है वो क्या लिखनी है, mu one sine I two. क्या लिखोगे, mu one sine I two equal to क्या आएगा, mu two sine R two, mu two sine R two आएगा। ये चीज समझ में आई क्या? सिंपल आपको स्नेल्स लॉ अप्लाई करना है, इस पॉइंट पे अप्लाई कर दिया। अब बताओ यहाँ पे ये एंगल्स को छोटा मान के आप क्या लिख दोगे, angles are small then mu one, mu one I two equals to mu two R two, mu two R two लिखेंगे। तो बताओ इससे आई टू की वैल्यू क्या निकल के आएगी, तो आई टू आएगा mu two upon mu one R two, जिसको आप शॉर्ट में क्या लिख सकते हो, इसको म्यू टू वन भी लिख सकते हो। तो ये आई टू इक्वल आ गया mu two one R two के, ठीक है। तो अपने पास I one और आई टू दोनों की वैल्यूज आ गई। अब ये दोनों वैल्यूज उठा के इसमें पुट कर दो इस इक्वेशन में। यहाँ पे अगर आप पुट करते हो तो डेल्टा इक्वल्स टू क्या आएगा, देखो I one की जगह लिखना है mu two one, mu two one R one, और आई टू की जगह क्या लिखना है, mu two one R two, minus क्या करना है, ए। अच्छा म्यू टू वन इन दोनों में आप कॉमन ले सकते हो, तो ये आ जाएगा mu two one common, bracket में क्या आएगा R one plus R two, और आप जानते हो R one plus R two तो किसके बराबर है, ए के बराबर है। तो आप इसको क्या लिख सकते हो, delta equals to mu two one A minus A. और इन दोनों में अगेन आप ए कॉमन ले सकते हो। अगर आप इन दोनों में ए कॉमन लेते हो तो फॉर्मूला क्या बन जाएगा, डेल्टा इक्वल्स टू क्या आएगा, Mu two one minus one into A आएगा। तो ये जो फॉर्मूला अपने पास निकल के आया, ये फॉर्मूला तभी यूज करना है जब एंगल्स को छोटा बताया जाए। क्या बताया जाए कि एंगल्स आर स्मॉल। अगर एंगल्स छोटे हैं तो ही आप इस फॉर्मूले को यूज कर सकते हो, अदरवाइज इस फॉर्मूले को यूज नहीं करेंगे। न्यूमेरिकल्स वगैरह के लिए हम या तो स्नेल्स लॉ यूज कर सकते हैं prism वाले क्वेश्चंस में, या हम ये रिलेशन यूज कर सकते हैं R one plus R two हमेशा ए के बराबर होगा, या फिर हम ये रिलेशन यूज कर सकते हैं delta equals to I one plus I two minus A. ये वाला जो फॉर्मूला है ये तभी यूज किया जाएगा, ये वाली जो चीज़ हमने कैलकुलेट करी है ये, ये चीज़ मानते हुए कैलकुलेट करी है कि एंगल्स क्या हैं, छोटे हैं, और एंगल छोटे होते हैं तभी हम साइन आई को आई लिख सकते हैं, है ना। ये साइन आर को साइन आर को हम आर लिख सकते हैं, ये तभी लिख पाते हैं जब एंगल्स क्या हों, छोटे। तो ये सिर्फ आपको आगे मैं आपको जो डिस्पर्शन वाला टॉपिक बताऊंगा prism से रिलेटेड उसमें यूज करेंगे, इसलिए मैं, मैंने ये फॉर्मूला डिराइव किया है, आगे हम इसको यूज करेंगे, ठीक है। इतनी बात समझ में आई क्या? <clears throat> चलो ठीक, आगे बढ़ते हैं। Prism से रिलेटेड हम दो फॉर्मूले डिस्कस कर चुके हैं, दो फॉर्मूले हमने डिराइव किए थे। Angle of deviation equals to I one plus I two minus A, और दूसरा फॉर्मूला था, अ, R one plus R two equals to A. A यहाँ पे एंगल ऑफ prism है, I one का मतलब है एंगल ऑफ इंसिडेंस, और आई टू का मतलब क्या होता है, एंगल ऑफ इमरजेंस, ठीक है। मैं आपको अब prism का एक स्पेशल केस बता रहा हूँ। क्या बता रहा हूँ अब मैं, prism का एक स्पेशल केस बता रहा हूँ, इसको ध्यान से समझना है। ये एंगल ऑफ prism मान लेते हैं ए, मान लो इसके ऊपर किसी लाइट रे को आपने इंसिडेंट किया, सपोज करो ये रे ऑफ लाइट इस prism के ऊपर, इस पॉइंट के ऊपर इंसिडेंट हो रही है, ये पॉइंट हम एज्यूम कर लेते हैं के। तो के पॉइंट के ऊपर आपने एक नॉर्मल ड्रॉ किया और नॉर्मल से इंसिडेंट रे ने जो एंगल बना रखा वो है एंगल ऑफ इंसिडेंस I one. हमको ये चेक करना है कि कब, मतलब एंगल ऑफ इंसिडेंस को मैं कितना रखूं ताकि मुझे एंगल ऑफ डेविएशन मिनिमम मिले। मुझे क्या करना है इस बार, मुझे एंगल ऑफ इंसिडेंस को चेंज करना है बार बार, और मुझे ये चेक करना है कि जो एंगल ऑफ डेविएशन है वो कब सबसे कम मिल रहा होगा। तो इसके लिए मैं एक ग्राफ बनाऊंगा, ठीक है। ग्राफ किसके बीच में बनेगा, तो ये ग्राफ आप ड्रॉ करोगे एंगल ऑफ इंसिडेंस I one, ये है एंगल ऑफ इंसिडेंस और ये है एंगल ऑफ डेविएशन। तो I one और डेल्टा एंगल ऑफ इंसिडेंस और यहाँ पे जो एंगल ऑफ डेविएशन होगा उसके बीच में आपको एक ग्राफ ड्रॉ करना है। आप क्या ऑब्जर्व करोगे, ये आपका प्रैक्टिकल है, है ना। इसमें आप, आपको क्या करना होता है, एंगल ऑफ इंसिडेंस को कंटिन्यूअसली हम इंक्रीज करेंगे। पहले सबसे छोटा एंगल लेंगे, मतलब जैसे 10 डिग्री एंगल के ऊपर आपने लाइट रे को इंसिडेंट किया, फिर 20 डिग्री, फिर 30 डिग्री, 40 डिग्री, 50 डिग्री, इस तरीके से एंगल ऑफ इंसिडेंस को इंक्रीज करते जाएंगे।
और जैसे जैसे एंगल ऑफ इंसिडेंस इंक्रीज होगा हम क्या देखेंगे कि जो एंगल ऑफ डेविएशन है शुरुआत में तो वो ज़्यादा होता है, मतलब एंगल ऑफ इंसिडेंस जब आपने कम रखा उस कंडीशन में एंगल ऑफ डेविएशन ज़्यादा मिलेगा। फिर जैसे जैसे आप एंगल ऑफ इंसिडेंस को इंक्रीज करोगे एंगल ऑफ डेविएशन कम होता जाएगा और एक मिनिमम वैल्यू पे पहुंचेगा। और उसके बाद में अगर आपने एंगल ऑफ इंसिडेंस को और ज़्यादा इंक्रीज किया तो ये वापस से इंक्रीज होना स्टार्ट हो जाता है, एंगल ऑफ डेविएशन वापस से बढ़ जाएगा। तो ग्राफ किस टाइप का बनेगा, इन सारे पॉइंट्स को मिलाओगे इस टाइप का सा एक कर्व बनेगा, ये ग्राफ बनेगा। ठीक है, अगर आपको पूछा जाए कि इसमें मिनिमम डेविएशन एंगल कितना है तो आप इजीली फाइंड कर सकते हो ग्राफ को देख के। ये वैल्यू सबसे कम है, इसका मतलब होगा ये डेल्टा मिनिमम, ये मिनिमम डेविएशन एंगल होगा। और जब एंगल ऑफ डेविएशन मिनिमम होता है तो आप एक स्पेशल कंडीशन देखोगे, एक स्पेशल एक्टिविटी देखोगे कि जो एंगल ऑफ इंसिडेंस है और जो एंगल ऑफ इमरजेंस है जो इधर बनता है वो दोनों बराबर हो जाते हैं। मतलब जब एंगल ऑफ डेविएशन मिनिमम होता है उस कंडीशन में एंगल ऑफ इंसिडेंस और एंगल ऑफ इमरजेंस ये दोनों क्या होंगे, बराबर। इसको सिंपली आप आई लिख सकते हो। और जो डेंसर मीडियम में बनने वाले एंगल्स होते हैं, यहाँ पे जो डेंसर मीडियम में बनने वाले एंगल्स होते हैं जिनको हम आर वन और आर टू लिखते हैं, उन वो भी आपस में बराबर हो जाएंगे और आर वन और are to को भी आप इक्वल लिख सकते हो और आर के बराबर लिख देते हैं इसको। तो देखो ये जो ग्राफ है ये क्या बता रहा है हमको कि अगर किसी भी prism के through angle of deviation minimum मिलता है तो उस कंडीशन में एंगल ऑफ इंसिडेंस और एंगल ऑफ इमरजेंस हमेशा बराबर मिलेंगे। जब आप डायग्राम बनाओगे ना, अब रे डायग्राम अभी मैं आपको बना के बताऊंगा, लेकिन आपको ये याद भी रखना है कि जब एंगल ऑफ डेविएशन मिनिमम होगा उस कंडीशन में एंगल ऑफ इंसिडेंस और एंगल ऑफ इमरजेंस बराबर होते हैं। इनको सिंपली आप आई लिख सकते हो। और डेंसर मीडियम में यानी कि जो ग्लास के अंदर बनने वाले एंगल्स होते हैं आर वन और are to, ये भी आपस में बराबर होंगे और इनको क्या लिख सकते हो, आर के बराबर लिख सकते हो। ठीक है, ये ग्राफ ये चीज़ बताता है यहाँ पे। अब मैं आपको यहाँ पे डायग्राम बना के बता रहा हूँ। जैसे ये रे ऑफ लाइट आपने एंगल ऑफ मिनिमम डेविएशन, यानी ये जो मिनिमम डेविएशन एंगल है इसके अकॉर्डिंग आपने एंगल ऑफ इंसिडेंस रखा है। ठीक है, तो उस कंडीशन में आपको डेविएशन एंगल क्या मिल रहा होगा, मिनिमम मिल रहा होगा। आपने एंगल ऑफ इंसिडेंस को इस तरीके से रखा कि आपको जो डेविएशन है एंगल ऑफ डेविएशन वो सबसे कम मिल रहा है। ठीक है, अच्छा उस कंडीशन में क्या होगा कि जो एंगल ऑफ इंसिडेंस है और एंगल ऑफ इमरजेंस है वो बराबर होंगे और डेंसर मीडियम में बनने वाले एंगल्स आपको आर वन are to ये भी बराबर मिलेंगे। इसलिए आप क्या देखोगे कि ये जो रे ऑफ लाइट है जब prism के अंदर से पास होगी तो ये एग्जैक्टली बेस के पैरेलल जा रही होगी। ये जो बेस है prism का ये एग्जैक्टली इसके पैरेलल जा रही होगी और उसके बाद में यहाँ से जब ये बाहर निकलेगी तो जितने एंगल पे इंसिडेंट हुई थी उसी एंगल पे ये बाहर निकल जाएगी। मतलब इमरजेंट रे और इंसिडेंट रे का जो एंगल होगा वो बराबर होगा नॉर्मल से।
ये बाहर निकल गई। तो ये एंगल ऑफ इमरजेंस है आई टू, जो कि I one के बराबर ही होगा। और ये जो डेंसर मीडियम है यहाँ पे एंगल बनते हैं आर वन और are to, ये भी आपस में क्या होते हैं, बराबर होते हैं। तो चाहो तो आप इनको आर वन are to की जगह आर और आर लिख सकते हो, इनको भी आप I one I to को जगह जगह क्या लिख सकते हो, आई और आई लिख सकते हो। ये एक स्पेशल केस है, तो ये याद रखना है कि मिनिमम डेविएशन के केस में हमेशा angle of incidence, angle of emergence बराबर होते हैं, और डेंसर मीडियम में बनने वाले एंगल्स आर वन are to ये भी आपस में बराबर होंगे, ठीक है। अच्छा, एंगल ऑफ डेविएशन कौन सा है इसमें, तो एंगल ऑफ डेविएशन होगा इंसिडेंट रे और इमरजेंट रे के बीच में एंगल, मतलब इमरजेंट रे को पीछे बढ़ा दो थोड़ा सा, तो ये जहाँ पे इंसिडेंट रे वाली डायरेक्शन को काटेगी इस पॉइंट के ऊपर, यहाँ पे जो एंगल बन रहा होगा ये होगा एंगल ऑफ डेविएशन, जो कि मिनिमम है अभी, ठीक है। आपको ये फाइंड करना है, अब आपको एक छोटी सी कैलकुलेशन करके ये फाइंड करना है कि इस ग्लास का जो रिफ्रैक्टिव इंडेक्स है, मान लेते हैं म्यू, ठीक है, इसको मैं म्यू टू लिख देता हूँ। वैसे आउटर मीडियम का रिफ्रैक्टिव इंडेक्स मैं मान लेता हूँ म्यू वन, जो बाहर एयर है उसका रिफ्रैक्टिव इंडेक्स म्यू वन है और ग्लास का रिफ्रैक्टिव इंडेक्स क्या है, म्यू टू, ये हमने एज्यूम कर दिया। अब मुझे म्यू का रिलेशन फाइंड करना है डेल्टा मिनिमम के साथ में, कि अगर मैं अलग अलग रिफ्रैक्टिव इंडेक्स का prism लेता तो उसके लिए जो डेल्टा मिनिमम है यानी कि एंगल ऑफ डेविएशन की जो मिनिमम वैल्यू है वो डिफरेंट डिफरेंट मुझे मिलती है, तो उनमें आपस में क्या रिलेशन है वो हमको फाइंड करना है। तो उस रिलेशन को फाइंड करने के लिए मैं ये वाला रिलेशन यूज़ करूँगा जो हम किसी भी prism के लिए अप्लाई कर सकते हैं, delta equals to I one plus I two minus A. इस रिलेशन के अकॉर्डिंग मैं लिखूंगा डेल्टा मिनिमम, क्योंकि मुझे अभी क्या मिल रहा है, एंगल ऑफ डेविएशन क्या मिल रहा है, मिनिमम मिल रहा है, तो डेल्टा मिनिमम इक्वल्स टू क्या लिखूंगा, आई प्लस आई, क्योंकि I one I to बराबर होंगे यहाँ पे, है ना, I one I to बराबर है, इसको मैंने आई और आई लिख दिया माइनस ए, तो ये एक रिलेशन अपने पास आ जाएगा जिससे मैं आई की वैल्यू फाइंड कर सकता हूँ कि ये एंगल ऑफ इंसिडेंस मैंने क्या रखा होगा, क्या आएगा, तो ये आएगा देखो two I equals to, two I equals to ये इधर ले जाओ तो डेल्टा मिनिमम प्लस ए, और आई इक्वल्स टू क्या लिख सकते हैं, आई इक्वल्स टू आप सिंपली लिख सकते हो delta minimum plus A by two. ये चीज़ समझ में आई क्या? और इसी तरीके से आप ये जो आर एंगल है इसकी वैल्यू भी फाइंड कर लो। इसको फाइंड करने के लिए हम ये वाला रिलेशन यूज़ करेंगे। इस रिलेशन के अकॉर्डिंग हम क्या लिख सकते हैं, इधर लिख रहा हूँ देखो, इस रिलेशन के according R plus R equal to क्या होगा, ए, क्योंकि आर वन are to बराबर है, इनको मैंने आर लिख दिया, तो आर इक्वल्स टू क्या लिख सकते हो, ए बाई टू। तो मिनिमम डेविएशन के केस में जो आर होता है वो एंगल ऑफ prism का हाफ होता है, ये भी याद रखना है, ठीक है। ये दो चीज़ें अपने पास आ गई, आई और आर की वैल्यूज। अब मुझे म्यू को रिलेट करना है डेल्टा मिनिमम से, तो बिल्कुल आसान तरीका है, ये जो पॉइंट के है यहाँ पे स्नेल्स लॉ अप्लाई कर दो। भाई स्नेल्स लॉ में क्या होता है, म्यू भी आता है और साइन आई साइन are, इस तरीके से आप आई और आर की वैल्यूज भी पुट कर सकते हो उसमें। तो आपको के पॉइंट के ऊपर क्या करना है, स्नेल्स लॉ अप्लाई करना है। क्या लिखेंगे, म्यू वन साइन आई। देखो इस I one angle को मैं आई ही लिख रहा हूं यहाँ पे, तो मैंने लिखा mu one sine I equal to mu two sine R equal to mu two sine R.
समझ में आया ना? I one की जगह आई ही लिखा है मैंने, क्योंकि आई, I one I to बराबर है, उनको आई बोल दो, और आर वन are to भी बराबर है, उनको आर बोल दो। तो ये आ गया mu one sine I equals to mu two sine R. और अब क्या करना है आपको, mu two upon mu one find करना है। तो ये आएगा sine I upon sine R. और अब वैल्यूज अगर पुट कर दे साइन आई और साइन आर की, मतलब आई और आर की वैल्यूज अगर पुट कर दे तो इसको आप लिख सकते हो, देखो इधर लिख रहा हूँ, mu two upon mu one को तो हम लिख देंगे mu two one equal to sine I, I की वैल्यू क्या पुट करनी है, delta minimum plus A divided by two, है ना, divided by sine R, R की वैल्यू क्या पुट करनी है, ए बाई टू। तो ये जो रिलेशन अपने पास आएगा इसको हम बोलते हैं Prism Formula. क्या बोलते हैं उसको, Prism Formula. जैसे लेंस फॉर्मूला होता है, मिरर फॉर्मूला होता है, वैसे ये Prism Formula है। क्या फॉर्मूला है ये, Prism Formula. अच्छा, इससे क्या हम इसको कैसे यूज़ करेंगे या क्या काम आता है, तो किसी भी मीडियम का रिफ्रैक्टिव इंडेक्स कैलकुलेट करना होता है तो हम Prism Formula यूज़ करते हैं। जैसे मुझे किसी ग्लास का रिफ्रैक्टिव इंडेक्स फाइंड करना है तो मैं क्या करूंगा, उस ग्लास का एक Prism बनाऊंगा और उस Prism के लिए एक्सपेरिमेंट करूंगा और डेल्टा मिनिमम एक्सपेरिमेंट से फाइंड कर लूंगा कि डेल्टा की वैल्यू मिनिमम कब आ रही है और कितने एंगल ऑफ इंसिडेंस के ऊपर आ रही है। मुझे यहाँ पे डेल्टा मिनिमम की वैल्यू चाहिए बस। तो डायग्राम से जो ग्राफ बनेगा ना, उस ग्राफ से आपको क्या करना है, डेल्टा मिनिमम, भाई ग्राफ में मिनिमम डेल्टा कब आ रहा है, तो वो डेल्टा की मिनिमम वैल्यू आपको फाइंड करनी है। इस पर पुट करेंगे, एंगल ऑफ Prism आपको पता रहेगा क्योंकि जब आप Prism बनाओगे उस कंडीशन में एंगल ऑफ Prism तो उसी टाइम पे डिसाइड हो जाएगा, भाई इतने एंगल पे हमने दोनों इंटरफेस को रखा हुआ है। तो ए आपको पता होगा, डेल्टा मिनिमम आपको एक्सपेरिमेंट से फाइंड कर लेना है, वैल्यूज पुट करके सॉल्व कर लेंगे तो म्यू टू वन आ जाएगा, मतलब उस ग्लास का रिफ्रैक्टिव इंडेक्स आ जाएगा विद रेस्पेक्ट टू एयर। तो इस तरीके से आप कैलकुलेट कर सकते हो। किसी लिक्विड का रिफ्रैक्टिव इंडेक्स भी फाइंड किया जा सकता है इसको यूज करके फॉर्मूले को। आप बोलोगे सर लिक्विड का Prism कैसे बनेगा, तो लिक्विड का Prism नहीं बनता, लेकिन आप ग्लास की पतली पतली स्ट्रिप्स यूज करके आप एक होलो Prism बना सकते हो, खोखला Prism बना लेंगे अंदर से और उसके अंदर वो लिक्विड फिल कर देंगे जिसका रिफ्रैक्टिव इंडेक्स हमको फाइंड करना होगा। फिर उसके लिए एक्सपेरिमेंट करेंगे, एक्सपेरिमेंट से डेल्टा मिनिमम फाइंड करेंगे और उससे सॉल्व कर लेंगे, तो उससे डेल्टा की ये रिफ्रैक्टिव इंडेक्स की वैल्यू अपने पास निकल के आ जाएगी। तो ये तरीका हमको काम में लेना है। बात समझ में आई क्या? तो ये इस तरीके से मतलब फॉर्मूला यूज़ किया जाता है। किसी भी मीडियम का रिफ्रैक्टिव इंडेक्स फाइंड करना हो तो उसके लिए हम क्या यूज़ करेंगे, Prism यूज़ करेंगे। और उसके लिए कौन सा फॉर्मूला यूज़ होता है, Prism Formula. आया समझ में? ये बिल्कुल आसान है। Dispersion of light, देखो Prism की एक खास प्रॉपर्टी होती है कि जब उसके ऊपर व्हाइट लाइट इंसिडेंट की जाती है तो Prism उसको सेवन कलर की लाइट में सेपरेट कर देगा। जो व्हाइट लाइट होते हैं ना उसमें सेवन कलर होते हैं। कौन कौन से कलर होते हैं लिख देते हैं, देखो VIBGYOR, violet, indigo, blue, green, yellow, orange और रेड। और इधर से इधर जाओगे तो वेवलेंथ क्या होगी, कंटिन्यूअसली इंक्रीज होगी और फ्रीक्वेंसी डिक्रीज होगी। मतलब वॉयलेट कलर की वेवलेंथ सबसे कम होती है और रेड कलर की वेवलेंथ सबसे ज़्यादा होती है। Prism की खास बात क्या है, मान लो ये Prism लिया हमने और इस Prism के ऊपर आपने क्या किया, वाइट लाइट इंसिडेंट करी। मान लो मैं इस पर वाइट लाइट इंसिडेंट कर रहा हूँ, कौन सी लाइट इंसिडेंट करनी है, वाइट लाइट, ठीक है। वाइट लाइट में सेवन कलर की लाइट मिक्स है, अगर सेवन कलर की लाइट को आप मिक्स करते हो तो उससे वाइट लाइट बनेगी। मतलब ये सेवन कलर की लाइट अगर मिक्स की जाए तो इससे क्या बन जाएगा, वाइट लाइट बन जाएगी। अब आपको क्या करना है, इस लाइट को यहाँ पे इंसिडेंट करना है। अब ये जो ग्लास है इसका जो रिफ्रैक्टिव इंडेक्स है वो अलग-अलग कलर की लाइट के लिए अलग-अलग होता है। अब बोलोगे सर ये क्या बात हुई, यहाँ पे लाइट इसी Prism के ऊपर इंसिडेंट हो रही है, ग्लास भी, ग्लास तो सेम ही रहेगा ना, लेकिन ये ग्लास अलग-अलग कलर की या अलग-अलग वेवलेंथ की लाइट के लिए अलग-अलग रिफ्रैक्टिव इंडेक्स शो करता है। इसके लिए एक फॉर्मूला होता है जिसको हम बोलते हैं कोची फॉर्मूला। क्या नाम उसका, कोची फॉर्मूला। देखो इधर लिख रहा हूँ कोचीज फॉर्मूला। इसको समझने के लिए कोची फॉर्मूला ये बोलता है mu equals to A plus B upon lambda square plus C upon lambda power four and so on. Formula ये बोलता है कि अगर आप कोई ऐसी लाइट लेते हो जिसकी वेवलेंथ कम है तो उसका रिफ्रैक्टिव इंडेक्स, मतलब मीडियम का रिफ्रैक्टिव इंडेक्स उसके लिए ज़्यादा होगा, और अगर आप ऐसी लाइट यूज़ करते हो जिसके लिए लैम्डा ज़्यादा है तो मीडियम का रिफ्रैक्टिव इंडेक्स उसके लिए कम रहेगा, है ना। कोची फॉर्मूला क्या बता रहा है कि मीडियम का जो रिफ्रैक्टिव इंडेक्स है वो किस पे डिपेंड करता है, लाइट की वेवलेंथ पे डिपेंड करता है। सेम ग्लास, सेम ग्लास अलग-अलग कलर की लाइट के लिए अलग-अलग रिफ्रैक्टिव इंडेक्स शो करेगा। समझ में आया ना, अलग-अलग कलर की लाइट के लिए, अलग-अलग वेवलेंथ की लाइट के लिए यही ग्लास अलग-अलग रिफ्रैक्टिव इंडेक्स शो करता है। किसी के लिए ज़्यादा डेंसर मीडियम है, किसी के लिए कम डेंसर मीडियम है। सबसे ज़्यादा डेंसर मीडियम किसके लिए होगा, जिसकी वेवलेंथ सबसे कम है, लैम्डा जिसके लिए कम है, म्यू उसके लिए सबसे ज़्यादा होगा। मतलब इस ग्लास का रिफ्रैक्टिव इंडेक्स वॉयलेट कलर की लाइट के लिए सबसे ज़्यादा होगा, क्योंकि वॉयलेट कलर की वेवलेंथ क्या होती है, सबसे कम होती है। Lambda for violet colour is less than lambda for red colour. मैं दो कलर को कंपेयर कर रहा हूँ, शुरू वाला और लास्ट वाला। वॉयलेट कलर के लिए वेवलेंथ सबसे कम है, रेड कलर के लिए सबसे ज़्यादा है। तो म्यू फोर, इससे क्या पता चला, mu for violet colour is greater than mu for red colour. इसका मतलब ये हुआ कि ये जो Prism है ये वॉयलेट कलर की लाइट के लिए ज़्यादा डेंसर मीडियम की तरह बिहेव करेगा और जो रेड कलर की लाइट है उसके लिए कम डेंसर मीडियम की तरह बिहेव करेगा। तो इससे क्या फ़र्क पड़ेगा, तो आपको पता है भी जब भी मीडियम चेंज होता है तो लाइट रे की डायरेक्शन चेंज होती है। अब इसमें सेवन कलर की लाइट मिक्स है, लेकिन जैसे ये इस इंटरफेस के ऊपर पहुंची, यहाँ पे ये अलग-अलग एंगल के ऊपर डेविएट होगी, अलग अलग एंगल के ऊपर रिफ्रैक्ट होगी। रीज़न, क्योंकि ये वाला मीडियम वॉयलेट कलर के लिए ज़्यादा डेंसर है तो उसको ज़्यादा मोड़ेगा टुवर्ड्स द नॉर्मल, और रेड कलर के लिए ये मीडियम कम डेंसर है तो उसको कम मोड़ेगा।
तो यहाँ पे आप क्या देखोगे कि जो वॉयलेट कलर की लाइट है वो अपनी इनिशियल डायरेक्शन से, इसमें वॉयलेट कलर, रेड कलर सारे कलर मिक्स हैं, तो इनिशियल डायरेक्शन ये थी इनकी, लेकिन वॉयलेट कलर देखो सबसे ज़्यादा बेंड होगा टुवर्ड्स द नॉर्मल, मतलब नीचे की तरफ बेंड होगा, ये वॉयलेट कलर सबसे ज़्यादा बेंड हो रहा है। और जो रेड कलर होगा वो कंपेरेटिवली कम बेंड होगा। देखो ये रेड कलर है, ये उतना बेंड नहीं हुआ, ये टुवर्ड्स द नॉर्मल बेंड तो हो रहा है, लेकिन जितना वॉयलेट कलर बेंड हुआ है उतना बेंड नहीं हुआ, ठीक है। अच्छा, फिर यहाँ पे वापस से मीडियम चेंज हो गया, डेंसर मीडियम से रेयरर मीडियम की तरफ जा रही है लाइट रे, तो यहाँ पे वॉयलेट कलर रिफ्रैक्ट होके यहाँ पे एक नॉर्मल ड्रॉ करोगे तो अवे फ्रॉम द नॉर्मल इस तरीके से बैंड होके बाहर निकल जाएगा। रेड कलर भी यहाँ से बाहर निकलेगा तो ये भी away from the normal bend होगा। नॉर्मल ड्रॉ करके आप इजीली ये डायग्राम बना सकते हो। फिर यहाँ पे अगर आप एक स्क्रीन रखोगे तो उस स्क्रीन के ऊपर आप क्या देखोगे कि वॉयलेट कलर सबसे नीचे आ रहा है, रेड कलर सबसे ऊपर आ रहा है। अच्छा, बीचों बीच कौन सा कलर आएगा? तो यहाँ पे देखने पे लग रहा है कि ग्रीन कलर सबसे बीच में आना चाहिए, लेकिन अगर मैं मीन वेवलेंथ फाइंड करूँ, मतलब वॉयलेट कलर और रेड कलर की वेवलेंथ का एवरेज फाइंड करूँ, तो वो येलो कलर की वेवलेंथ के बराबर आता है। इसका मतलब मीन जो कलर होगा ना, मीन वेवलेंथ होगी या एवरेज वेवलेंथ होगी, वो येलो कलर के लिए होगी और आपको येलो कलर सबसे बीच में मिलेगा। मतलब एकदम बीचों बीच कौन सा कलर मिल रहा होगा? येलो कलर। तो येलो कलर एकदम बीच में रहेगा और बाकी के जो कलर हैं, जैसे आ, ये सेवन कलर्स की लाइट है वो पूरी इस स्क्रीन पे मिलेगी, जिसमें सबसे नीचे आपको मिलेगा वायलेट कलर, फिर इंडिगो, ब्लू, ग्रीन, फिर येलो आ गया, फिर ऑरेंज और फिर आ गया रेड। तो ये आपको इस सीक्वेंस याद रखना है। सबसे नीचे कौन सा कलर होगा? वॉयलेट कलर होगा, याद भी रखना है ये सीक्वेंस। और सबसे ऊपर कौन सा होगा? रेड कलर होगा। तो ये चीज़ यहाँ पे देखने को मिलती है। तो ये जो फिनोमेना है जिसमें व्हाइट लाइट जब prism के ऊपर इंसिडेंट की जा रही है तो वो सेवन कलर्स में सेपरेट हो जाती है। तो इस फिनोमेना को ही हम क्या बोलते हैं? Dispersion of light बोलते हैं। समझ में आया नहीं? इसी का नाम क्या है? Dispersion of light. अब जब भी आप लाइट का डिस्पर्शन करवाते हो किसी भी prism के थ्रू, तो उसके लिए दो पैरामीटर हम कैलकुलेट करते हैं कि वो जो prism है वो कितना डिस्पर्शन कर पा रहा है। तो पहली जो चीज़ है वो है एंगुलर डिस्पर्शन, ये हम कैलकुलेट करेंगे उसके लिए। पहली चीज़ क्या है? Angular dispersion. एंगुलर डिस्पर्शन का मतलब क्या है? एंगुलर डिस्पर्शन का मतलब है कि जो रेड कलर और वॉयलेट कलर की लाइट रेज डिस्पर्स होकर बाहर जा रही है, उनके बीच में कितना एंगल बना। मतलब ये जो रेड कलर की लाइट रे है और जो वॉयलेट कलर की लाइट रे है, इनके बीच में भी तो एक एंगल रहेगा। देखो एक एंगल से ये डाइवर्ज हो रही है, तो ये एंगल कितना है, तो उसी को हम बोलते हैं एंगुलर डिस्पर्शन। अब ये कैसे कैलकुलेट करोगे? तो इनिशियल डायरेक्शन से देखो इसमें वॉयलेट कलर भी है इस व्हाइट लाइट में और रेड कलर भी है, तो वॉयलेट कलर और रेड कलर शुरुआत में इस डायरेक्शन में जा रहे थे, लेकिन फाइनली रेड कलर जा रहा है इस डायरेक्शन में, तो इसका जो डेविएशन वो इतने एंगल से हुआ है, मतलब डेल्टा आर इतना होगा। और जो वॉयलेट कलर है वो कितने एंगल से डेविएट हुआ है, तो इसको पीछे बढ़ा दो और यहाँ पे देख लो कि ये वाला एंगल कितना आएगा, ये आएगा डेल्टा फॉर वॉयलेट कलर। तो डेल्टा फॉर वॉयलेट कलर इतना है, ठीक है, डेल्टा फॉर रेड कलर इतना है। आपको फाइंड करना है कि इन दोनों लाइट रेज के बीच में जो रेड कलर की लाइट रे है और वॉयलेट कलर की लाइट रे है, इनके बीच में एंगल कितना है। तो अगर आपको ये टोटल एंगल पता है यहाँ से यहाँ तक का, और ये वाला एंगल भी पता है, तो क्या ये एंगल फाइंड किया जा सकता है? क्या करना है इसके लिए? इसके लिए आपको डेल्टा वी में से डेल्टा आर माइनस कर लेना है, तो इसी को हम बोलते हैं एंगुलर डिस्पर्शन। बात समझ में आई क्या? Delta V minus delta R को ही हम क्या बोलते हैं? एंगुलर डिस्पर्शन बोलते हैं। समझ में आया? अच्छा, डेल्टा वी और डेल्टा आर की वैल्यूज पुट करेंगे। हमको एक फॉर्मूला पता है डेल्टा का, डेल्टा इक्वल्स टू होता है mu minus one into A. ये वैसे म्यू टू वन लिखा जाता है, म्यू टू वन का मतलब होता है ग्लास का refractive index with respect to air, लेकिन एयर का रिफ्रैक्टिव इंडेक्स हम कितना मानते हैं? वन होता है, इसलिए mu two upon mu one लिखोगे तो वो म्यू टू के बराबर ही आएगा, इसलिए मैंने सिंपल म्यू लिख दिया यहाँ पे। अच्छा, मैं यहाँ पे यहाँ पे ये बोल रहा हूँ कि अलग अलग वेवलेंथ की लाइट के लिए म्यू अलग अलग है, इसका मतलब डेल्टा फॉर वॉयलेट कलर अगर मुझे लिखना है तो म्यू फॉर वॉयलेट कलर लेना होगा। अगर मुझे वॉयलेट कलर के लिए डेल्टा कैलकुलेट करना है तो मुझे क्या लिखना पड़ेगा? Mu for violet colour minus one into A. और अगर मुझे डेल्टा फॉर रेड कलर लिखना है तो मुझे क्या लिखना होगा? Mu for red colour minus one into A. ये फॉर्मूले मुझे यूज करने हैं। अब delta V minus delta R अगर कैलकुलेट करोगे तो ये जो एंगुलर डिस्पर्शन है, एंगुलर डिस्पर्शन, इसकी वैल्यू क्या निकल के आएगी? तो डेल्टा वी की जगह लिखना आपको mu V minus one into A minus करना है mu R minus one into A. अब देखो इसमें अगर आप ये एक कॉमन ले लोगे तो mu mu V minus one और ये आएगा minus mu R minus minus plus के वन बनेगा, तो ये वन तो कैंसिल हो जाएगा और ये बनेगा mu V minus mu R into A आएगा। ये आ गया एंगुलर डिस्पर्शन। इसको हम क्या बोलते हैं? एंगुलर डिस्पर्शन बोलते हैं। तो जब भी आपको एंगुलर डिस्पर्शन पूछा जाए तो आप ये फॉर्मूला यूज कर सकते हो, और अगर डेल्टा we और डेल्टा आर पता है तो वो फॉर्मूला यूज कर लो। इन दोनों फॉर्मूला को यूज करके एंगुलर डिस्पर्शन कैलकुलेट किया जा सकता है। फिर दूसरी चीज इसमें पूछी जाती है कि डिस्पर्सिव पावर कितनी है, मतलब prism की डिस्पर्शन करने की पावर कितनी है, तो उसको बोलते हैं डिस्पर्सिव पावर। इसको ओमेगा के सिंबल से रिप्रेजेंट करते हैं और इसका फॉर्मूला होता है angular dispersion delta V minus delta R divided by mean deviation. और आपको पता है मीन डेविएशन किसके लिए होता है? येलो कलर के लिए होता है। तो डेल्टा फॉर येलो कलर लिखना है नीचे, ये जो डेल्टा नीचे लिखा ना, ये क्या चीज है? Angular angle of deviation for the yellow colour या मीन डेविएशन बोलते हैं इसको। तो यहाँ पे जो डिस्पर्सिव पावर है उसकी वैल्यू निकल के आएगी delta V minus delta R, हमने ऑलरेडी कैलकुलेट कर रखा है, mu V minus mu R into A. और आपको डेल्टा की जगह क्या पुट करना है, तो येलो कलर के लिए angle of deviation पुट करना है। तो येलो कलर के लिए अगर मैं डेल्टा कैलकुलेट करूंगा इसी फॉर्मूले को यूज करके, तो मुझे लिखना होगा mu for yellow colour minus one into A, और ए से ए कैंसिल कर दोगे तो देखो डिस्पर्सिव पावर का फॉर्मूला क्या आ गया, mu V minus mu R divided by क्या आएगा, म्यू वाई माइनस वन। तो ये हमारा फॉर्मूला आ गया। तो इस तरीके से आप डिस्पर्सिव पावर किसी भी prism के लिए कैलकुलेट कर सकते हो कि वो कितना डिस्पर्शन कर सकता है। ये है एंगुलर डिस्पर्शन का फॉर्मूला और ये किसका फॉर्मूला है, डिस्पर्सिव पावर का फॉर्मूला है। ठीक है, समझ में आया कि भी prism की खास बात क्या है कि जब उसके ऊपर व्हाइट लाइट इंसिडेंट की जाती है तो वो उसको सेवन कलर की लाइट में डिस्पर्स कर देता है, सेपरेट कर देगा। इसी फिनोमेना को हम क्या बोलते हैं, Dispersion of Light. तो डिस्पर्शन की पावर कैलकुलेट करने के लिए आपको ये फॉर्मूले यूज करने हैं। एक तो है एंगुलर डिस्पर्शन और एक क्या है, डिस्पर्सिव पावर। देखो पेज नंबर 66 पे आपको एक क्वेश्चन दिया हुआ है। A ray of light passing through a equilateral triangular glass from air undergoes minimum deviation when angle of incidence is three by fourth of the angle of prism. Calculate the speed of light in the prism. देखो speed of light in the prism आपको पूछी जा रही है। स्पीड ऑफ लाइट अगर कैलकुलेट करनी हो किसी भी मीडियम में तो आपको क्या करना होगा, उस मीडियम का रिफ्रैक्टिव इंडेक्स कैलकुलेट करना पड़ेगा। अब क्या क्या दे रखा है उस इसमें देखते हैं। A ray of light passing through a equilateral triangular glass. Equilateral triangular glass का मतलब क्या है कि जो prism आपको दिया हुआ है उसमें तीनों एंगल कितने हैं, 60 डिग्री के हैं, और एंगल ऑफ prism भी क्या रहेगा, 60 डिग्री रहेगा। तो एंगल ऑफ prism इससे पता चल गया हमको। फिर इसने आगे बोला, आगे ये बोल रहा है a ray of light passing through an equilateral triangular glass from air undergoes minimum deviation. ये मिनिमम डेविएशन का केस है और, अ, उस केस में ये बोल रहा है when the angle of incidence is three by fourth of the angle of prism. मतलब एंगल ऑफ इंसिडेंस आपने कितना रखा है यहाँ पे, एंगल ऑफ इंसिडेंस रखा जा रहा है three by fourth of the angle of prism, यानी कि three by four into sixty degree करोगे तो ये कितना आएगा, 45 डिग्री। मतलब 45 डिग्री के ऊपर आपने लाइट रे को इंसिडेंट किया होगा इसके ऊपर, ठीक है। और ये आपको बोल रहा है कि बताओ कि इस मीडियम के अंदर लाइट की स्पीड क्या होगी, जो ग्लास है उसके अंदर लाइट की स्पीड क्या होगी। तो उसके लिए ग्लास का रिफ्रैक्टिव इंडेक्स पता करेंगे। क्या तरीका है इसको कैलकुलेट करने का, एक चीज़ बताओ कि अगर आपको एंगल ऑफ prism पता है और मिनिमम डेविएशन का केस है तो हम जानते हैं आर इक्वल्स टू क्या होता है, ए बाई टू। भाई मिनिमम डेविएशन के केस में R one plus R two equal to A, ये जो फॉर्मूला होता है इसको R plus R equal to A लिख सकते हो। उससे आर इक्वल टू क्या आएगा, ए बाई टू आएगा। ए की वैल्यू आपको कितनी दे रखी है, 60 डिग्री, तो ये बन जाएगा 30 डिग्री। मतलब एंगल ऑफ रिफ्लेक्शन क्या होगा यहाँ पे, जि-, जिस एंगल पे लाइट रे रिफ्रैक्ट होके जाएगी वो कितना आ गया, 30 डिग्री आ गया। क्या इस इंटरफेस के ऊपर आपको एंगल ऑफ इंसिडेंस और एंगल ऑफ रिफ्लेक्शन पता है? एंगल ऑफ इंसिडेंस कितना है, 45 डिग्री, एंगल ऑफ रिफ्लेक्शन कितना है, 30 डिग्री, दोनों चीज़ें पता है। तो स्नेल्स लॉ लगा दो। बाहर तो एयर है और एयर का रिफ्रैक्टिव इंडेक्स आप जानते ही हो कितना होता है, 1 होता है। ग्लास का रिफ्रैक्टिव इंडेक्स मैं म्यू टू मान लेता हूँ और म्यू टू आपको फाइंड करना है। तो बाई स्नेल्स लॉ हम क्या लिख सकते हैं, बताओ क्या लिखना है। By Snell's law mu one sine I, mu one sine I equal to क्या लिखोगे, म्यू टू साइन आर लिखना है। तो म्यू वन की वैल्यू तो 1 है, साइन आई की वैल्यू कितनी दे रखी है, 45 degree equal to mu two into sine R, R की वैल्यू कितनी है, थर्टी डिग्री। बताओ ये बनेगा वन बाई रूट टू, इधर लिखता हूँ वन बाई रूट टू, इधर आएगा म्यू टू बाई टू, क्योंकि sine thirty one by two होता है, सॉल्व करोगे तो म्यू टू कितना आएगा, ये टू ऊपर जाएगा तो आंसर आएगा रूट टू, म्यू टू की वैल्यू रूट टू आ गई। अब आपको किसी भी मीडियम में अगर लाइट की स्पीड फाइंड करनी है तो उसके लिए आपको रिफ्रैक्टिव इंडेक्स वाला फॉर्मूला यूज करना है। Refractive index of a medium is equals to speed of light in vacuum divided by speed of light in medium. ठीक है, तो v फाइंड करना है तो v इक्वल्स टू क्या होगा, c अपॉन म्यू होगा, मतलब c अपॉन म्यू हम इसको लिखेंगे। एक सिंपल सा फॉर्मूला आप याद रख सकते हो कि किसी भी मीडियम में लाइट की स्पीड फाइंड करनी हो तो स्पीड ऑफ लाइट को उस मीडियम के रिफ्रैक्टिव इंडेक्स से डिवाइड कर दो। सिंपल सी बात है, किसी भी मीडियम में लाइट की स्पीड फाइंड करनी हो तो स्पीड ऑफ लाइट को in vacuum, speed of light in vacuum को डिवाइड करना है उस मीडियम के रिफ्रैक्टिव इंडेक्स से, तो v आ जाएगा अपने पास। c क्या है, three into ten raise to power eight, v कितना है, सॉरी म्यू कितना है, रूट टू, तो ये अपना आंसर होगा three by root two into ten raise to power eight metre per second. ये है speed of light in that medium, यानी कि ग्लास के अंदर स्पीड ऑफ लाइट कितनी रहेगी, three into ten raise to power eight by root two. ठीक है, मतलब इस तरीके से सॉल्व कर लेंगे। Speed of light in glass आ जाएगी अपने पास three into ten raise to power eight by root two metre per second. इसके बाद में अगला क्वेश्चन देखते हैं। तो क्वेश्चन ये है कि आपको एक रे ऑफ लाइट दे रखी है जो कि इंटरफेस एसी के ऊपर परपेंडिकुलर इंसिडेंट हो रही है, और जब ये इस prism से बाहर निकलेगी, इधर से रिफ्लेक्ट होकर बाहर निकलेगी, तो उसका एंगल ऑफ इमरजेंस क्या होगा ये आपको फाइंड करके बताना है। सिंपल क्वेश्चन है एकदम। यहाँ पे अगर ये लाइट रे परपेंडिकुलर इंसिडेंट हो रही है तो आपको पता है कि जो भी लाइट रे इंटरफेस के ऊपर परपेंडिकुलर इंसिडेंट होती है वो विदाउट डेविएशन स्ट्रेट पास होती है। पता है क्या ये रूल? अगर कोई भी लाइट रे इंटरफेस के परपेंडिकुलर इंसिडेंट होगी तो वो विदाउट डेविएशन बिना मुड़े सीधी जाएगी। तो ये लाइट रे यहाँ तक तो सीधी आएगी, और उसके बाद में यहाँ पे मैं एक नॉर्मल ड्रॉ कर देता हूँ। यहाँ पे जो इंसिडेंट रे है उसने कितना एंगल बना रखा है नॉर्मल से, तो ये वाला एंगल है एंगल ऑफ इंसिडेंस। कितना एंगल बनेगा ये, तो ये थर्टी डिग्री आपको दे रखा है, ये नाइन्टी है, तो ये कितना होगा, ये सिक्सटी होगा, और ये सिक्सटी है तो ये कितना होगा, ये थर्टी होना चाहिए। तो थर्टी डिग्री एंगल के ऊपर लाइट रे इंसिडेंट हो रही है। तो यहाँ पे आपको एंगल ऑफ इंसिडेंस पता चल गया एक तरह से, ये एंगल ऑफ इंसिडेंस ही तो है इस इंटरफेस के ऊपर। फिर यहाँ से ये लाइट रे रिफ्रैक्ट होकर बाहर निकल रही है किसी एंगल ऑफ रिफ्रैक्शन आर के ऊपर, आपको एंगल आर ही पूछा जा रहा है क्वेश्चन में। तो बिल्कुल आसान है भाई। इसमें देखो इस मीडियम के अंदर ये एंगल थर्टी डिग्री पता है, रिफ्रैक्टिव इंडेक्स पता है, इस वाले मीडियम का रिफ्रैक्टिव इंडेक्स पता है, आर कैलकुलेट करना है। कौन सा लॉ लगाऊं, स्नेल्स लॉ लगा दो। तो स्नेल्स लॉ भी अप्लाई करोगे तो क्या बनेगा, तो mu one sine R, mu one sine R equal to क्या लिखेंगे, mu two sine I. Mu one one है, आर की वैल्यू फाइंड करनी है, म्यू टू रूट थ्री दे रखा है, साइन आई की वैल्यू थर्टी डिग्री है जो डायग्राम से हमने फाइंड करी है, तो साइन आर इक्वल्स टू क्या आएगा, रूट थ्री बाई टू आएगा। और जब आप आर की वैल्यू फाइंड करोगे इससे तो आर कितना आएगा, तो sine inverse root three by two, ये होगा सिक्सटी डिग्री के बराबर। मतलब यहाँ पे एंगल ऑफ इमरजेंस कितना आएगा, सिक्सटी डिग्री आएगा। ठीक है, इस तरीके से कैलकुलेट कर लेना है।
देखो अगला क्वेश्चन करते हैं। देखो नेक्स्ट क्वेश्चन है, a ray of light PQ is incident on face AB of a prism and refracted from face AC in the direction RS such as AQ equals to AR if the angle of prism A equals to 60 degree and refractive index of the material of the prism is root three, then find theta. देखो क्वेश्चन क्या दिया हुआ है, थोड़ा सा डायग्राम से समझेंगे। ये एक डायग्राम आपको दे रखा है prism का, और उसके अंदर ये वाला पॉइंट है ए, ये बी और ये सी। ए बी फेस के ऊपर एक रे ऑफ लाइट इंसिडेंट हो रही है जिसका नाम हमने रखा हुआ है पी क्यू, ठीक है। ये यहाँ से रिफ्रैक्ट होके मीडियम से बाहर निकल रही है, ठीक है। A Q P Q R S, तो आर एस है इमरजेंट रे, पी क्यू है यहाँ पे इंसिडेंट रे। ये बोला गया है कि ए क्यू और ए आर ये दोनों लेंथ बराबर हैं। अगर ये दोनों लेंथ बराबर हैं तो ये एक ही केस में बराबर होती हैं। कब? जब एंगल ऑफ डेविएशन मिनिमम होता है। आपको याद रखना है कि ये जो लाइट रे है ये बेस के पैरेलल तभी जाती है, या फिर अगर भाई आपको बोला गया है कि ए क्यू और ए आर अगर बराबर हैं तो इसका मतलब ये है कि ये जो लाइट रे है ये मिनिमम डेविएशन का केस है यहाँ पे, और ये जो लाइट रे है ये एग्जैक्टली बेस के पैरेलल जा रही होगी अब, ठीक है। अब यहाँ पे आपको पूछा जा रहा है कि जो इंसिडेंट रे की डायरेक्शन है उससे इमरजेंट रे ने थीटा एंगल बना रखा है, जिसको हम एंगल ऑफ डेविएशन बोलते हैं। तो एंगल ऑफ डेविएशन को यहाँ पे थीटा के थीटा से रिप्रेजेंट किया हुआ है। पूछा जा रहा है कि बताओ कि ये जो थीटा है ये कितना होगा, जबकि आपको मीडियम का रिफ्रैक्टिव इंडेक्स गिवन है रूट थ्री। ये जो ग्लास है इसका रिफ्रैक्टिव इंडेक्स मैं म्यू टू मान लेता हूँ, ये आपको रूट थ्री दिया हुआ है, बाहर एयर है उसका रिफ्रैक्टिव इंडेक्स वन है, ठीक है। तो आपको पूछा जा रहा है कि थीटा कितना होगा, साथ ही आपको एंगल ऑफ prism आपको कितना दिया हुआ है, तो सिक्सटी डिग्री गिवन है, ठीक है। अब आपको क्या करना है, अब आपको angle of deviation theta find करना है। तो कौन सा रिलेशन यूज करें, तो याद करो जो prism Formula पढ़ा था वो क्या था, prism Formula था mu two one equals to sine delta minimum plus A by two divided by क्या करेंगे, साइन ए बाई टू। अब आपको एंगल ऑफ prism पता ही है, ठीक है, म्यू आपको दिया हुआ ही है, मतलब इसका रिफ्रैक्टिव इंडेक्स आपको गिवन है, और एयर के रेस्पेक्ट में अगर म्यू टू वन भी फाइंड करोगे तो आएगा रूट थ्री अपॉन वन यानी रूट थ्री। तो ये आपको पता ही है एक तरह से डेल्टा मिनिमम आपको फाइंड करना है, जिसको थीटा से रिप्रेजेंट किया हुआ है। तो इसी फॉर्मूले को थोड़ा सा रीअरेंज करके लिखेंगे। देखो म्यू टू वन को मैं लिख देता हूँ mu two upon mu one, जिसकी वैल्यू होगी root three upon one equal to sine delta minimum को मैं थीटा लिख रहा हूँ, एंगल ऑफ prism मुझे सिक्सटी डिग्री दिया हुआ है डिवाइडेड बाई टू, नीचे क्या आएगा sine sixty degree by two, sine sixty by two यानी थर्टी डिग्री, साइन थर्टी होता है one by two, one by two इधर मल्टीप्लाई होगा, ये बनेगा रूट थ्री बाई टू, तो साइन Theta plus sixty degree by two, ये किसके बराबर आएगा, रूट थ्री बाई टू के बराबर आएगा। यानी कि ये जो एंगल है, ये जो मिला के ये जो एंगल आएगा ये सिक्सटी डिग्री आना चाहिए, तभी ये वैल्यू क्या आ सकती है, रूट थ्री बाई टू आ सकती है। मतलब हमको ये पता चला theta plus sixty degree by two ये किसके बराबर होगा, सिक्सटी। भाई sine inverse root three by two क्या होता है, सिक्सटी डिग्री होता है, ऐसे फाइंड कर लो चाहे, एक ही बात है। थीटा प्लस सिक्सटी डिग्री क्या आएगा, टू इधर मल्टीप्लाई कर दो वन ट्वेंटी डिग्री, थीटा कितना आ गया, सिक्सटी डिग्री आ गया। कहने का मतलब ये हुआ कि जो angle of deviation है वो कितना है यहाँ पे, सिक्सटी डिग्री के बराबर है। तो ये जो Prism Formula है उसको हमने यूज़ किया है इस क्वेश्चन को सॉल्व करने के लिए, आसानी से आप सॉल्व कर सकते हो उससे।